नमस्कार दोस्तों, बर्डिंग्स में आपका स्वागत है। होप करते कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आ, आज मकर संक्रांति है। अगर आप किसी चीज़ की शुरुआत करना चाहते हैं तो आज का दिन काफ़ी शुभ माना जाता है। ये परंपरा चली आ रही है कि अगर आज के दिन आप कोई भी चीज़ शुरू करते हैं तो वो काफ़ी शुभ माना जाता है। और अगर आज का दिन इतना ही खूबसूरत दिन है, इतना ही फ्रूटफुल दिन है, तो क्यों ना आज के दिन आप अपने भगवत गीता की शुरुआत करो। देखो, मेरा मेरा काम है आपको बताना, करना नहीं करना आपका काम है, ठीक है। हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैप्टर फर्स्ट भगवत गीता में जैसे मैंने कहा 18 अध्याय है, 700 श्लोक है। तो हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर टू से। चैप्टर वन से हम क्यों नहीं स्टार्ट करें? क्योंकि चैप्टर वन हमारे काम का नहीं है। चैप्टर वन में शोक व्यक्त किया गया है, किसी की समस्या है तो समस्या सुन के क्या करेंगे, सबको पता है कि समस्या क्या होगी। हमें अपने काम की चीज निकालनी है। मैंने आपको पहले भी बताया है अपने वीडियो में कि भगवत गीता एक टूल है इस जीवन को जीने का, तो उस टूल से अपने काम की चीज मुझे निकालनी है। इस वीडियो में मैं सबसे पहले एक पिक्चर आपको दिखा रहा हूं। ये पिक्चर अगर आपको किसी ने इस पिक्चर को कभी जीवन में देखा है तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं बता देना चाहता हूं कि आपने जरूर एक स्थान का नाम सुना होगा अगर आप एक स्टूडेंट हैं। इसको हम लबासना भी कहते हैं, Lal Bahadur Shastri national administrative academy, मतलब प्रशासन, प्रशासनिक सेवा परीक्षा जिसको हम यूपीएससी कहते हैं। जब आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाओगे, ये एग्जाम आपका निकल जाएगा, तो आपको ट्रेनिंग के लिए लबासना भेजा जाता है जो कि मसूरी में है। और लबासना की दीवारों पे बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, उसमें से ये आपको एक चीज़ मिलेगी, दिखेगी लिखी हुई। अब सोचो कि इस जिस एग्जाम की कल्पना भारत का लगभग हर छात्र एक ना एक बार करता है, उसकी जो ट्रेनिंग सेंटर है उसके दीवार पे ये शब्द लिखा हुआ है, शब्द नहीं एक वाक्य है, योगः कर्मसु कौशलम। और, और वाज, और बहुत ही खूबसूरत बात है कि ये जो श्लोक है ये भगवत गीता के चैप्टर टू का कौन सा श्लोक है? फिफ्टी श्लोक है, योगः कर्मसु कौशलम, यहां से निकाला गया है। तो समझना बात को, जो ये कोट यहां से निकाला गया है वो कोट खुद ही भगवत गीता के चैप्टर टू का वर्स फाइव जीरो है। तो समझना कि भगवत गीता कितना इंपॉर्टेंट है। चैप्टर टू वर्स टू, योगः कर्मसु कौशलम। पर यहां तक पहुंचने से पहले हमें शुरुआत करनी पड़ेगी चैप्टर टू की। चैप्टर टू की जब आप शुरुआत करोगे तो कुछ वर्स है जो काफी खूबसूरत है और आप उसको जानते हो। ये वर्स कई बारी आपने सुना होगा, कर्मण्येवाधिकारस्ते माम फले सुकदाचन मा कर्म फल हेतुर्भुर्मा ते संगोष्ट कर्मणि। ये बहुत ही फेमस वर्स है।
और इस वर्स का जो मतलब है वो क्या है, इस पे हम बाद में आएंगे। पहले हम स्टार्ट करते हैं कि चैप्टर टू में एक्चुअली क्या होता है। तो सबसे पहले चैप्टर टू जो होता है वो कौन सा है, मैंने पहले ही इस चैप जब इंट्रोडक्शन वाला वीडियो बनाया था उसमें मैंने बता दिया था कि चैप्टर टू जो है वो स्पेशली किस चीज़ के लिए है, सांख्य योग, नॉलेज एनालिसिस करना है इस चैप्टर में। तो इसमें बहुत सारी चीज़ों पे एनालिसिस करना है, हमें सोल पे एनालिसिस करना है कि सोल क्या चीज़ होती है या आत्मा क्या है, फिर ड्यूटी का क्या मतलब होता है, कर्म का क्या मतलब होता है, ड्यूटी, डिटैचमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट। बहुत सारे बुक्स आपने पढ़ा होगा कि डिटैच्ड रहना सीखो। डिटैचमेंट का मतलब क्या होता है, डिटैचमेंट की कोर वैल्यू क्या होती है, क्या सबसे दूर दूर हटना डिटैचमेंट है। ये चीज़ें बहुत ही फिलोसफिकल है, बहुत ही लॉजिकल है और बहुत मज़ा आने वाला है इसको समझ के। फिर आपको इसमें योगा ऑफ नॉलेज, जिसको हम सांख्य योग कहते हैं, सांख्य योग का दर्शन मिलेगा। फिर आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें मिल, देखने को मिलेगी कि डिटैचमेंट कैसे करना है, क्या होता है डिटैचमेंट। बहुत खूबसूरत खूबसूरत श्लोक है। जैसे कुछ श्लोक के बारे में मैं बात करता हूँ। चैप्टर टू का वर्स फिफ्टीन जो मुझे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा है, और अगर आप देखना चाहते हो तो मेरे इस छोटे से बुक को देखोगे ना तो मैं इन बुक में ना बहुत सारा वो किया हुआ, बुक मार्किंग किया हुआ हूँ, ये सारे बुक मार्किंग किया हुआ हूँ इसमें, ये मेरा छोटा सा बुक मार्किंग है। तो मुझे जो पसंद आया और जो मुझे लगा कि ये मेरे युद्ध के लिए ज़रूरी है, उसको मैंने बुक मार्क कर लिया हूँ। आप भी पढ़ना, आप उसको बुक मार्क करना, क्योंकि ये हमेशा आपको पढ़ने को मिलेगा। ये दो हज़ार बारह की किताब आज तक पढ़ रहा हूँ और आज तक नहीं समझ में आया, तो समझ लेना कुछ तो मिस्ट्री है इस बुक में ना। और मैं इसे बुक नहीं मानता, मैं इसे मानता हूँ कि ये आ, मेरे ज़िंदगी का एक, आ, एक, एक पाथ है, मेरे ज़िंदगी को एक रास्ता दिखाती है ये। इसलिए मैं इस बुक, इसको बुक की श्रेणी में रखूँगा ही नहीं, इसको मैं आ, भगवान का एक तोहफा समझता हूँ जो कि मुझे इस धरती पे मिला है। अब इसको समझना, चैप्टर टू के वर्स फिफ्टीन को, सुखम दुखम, बहुत ही खूबसूरत, ये देखो दुखम सुखम, इस स्टेटमेंट को उठाओ और समझने की कोशिश करो। जो व्यक्ति सुख और दुख से विचलित नहीं होता है, थोड़ी सी कुछ मुझे मिल गई बस हो गया, थोड़ा सा तुम्हें कुछ मिल गया, ओके, अब तुम लगे लगे दिखावा, सुख आया तो दिखावा कर रहे हो, दुख आया तो रो रहे हो कमरे में, तो इसका मतलब तुम्हें सुख भी इंपैक्ट कर रहा है तुमको और दुख दोनों इंपैक्ट कर रहा है, तो तुम मुक्ति नहीं पा सकते हो। मुक्ति का मतलब होता है फ्रॉम लिबरेशन, हर चीज से ऊपर उठने की कोशिश करना, जो आसान नहीं है, मुझे नहीं मिला है, इसलिए मैं इस पे बात नहीं करना चाहता हूँ, बट मुझे समझ है, समझ है कि आखिर लिबरेशन क्या होती है चीज। मैं लिबरेट नहीं हो पाया हूँ और पता नहीं लिबरेट हो पाऊंगा या नहीं, मैं इस प्रॉमिस नहीं करता हूँ, बट अगर मैं सुख और दुख दोनों में विचलित नहीं होता हूँ, मेरे पास एक भी पैसा नहीं है तब भी मैं ठीक हूं, और जिस दिन मेरे पास बिल्कुल पैसा नहीं था उस दिन भी मैं एकदम स्टैंड स्टैंड अलोन कंडीशन में मज़ा था। थोड़ा बहुत पैसा आया तो भी ठीक है, दुखी था तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सुख है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इन दोनों को इक्वल दृष्टिकोण से देखते हो, किसी एग्जाम में आपको सफलता प्राप्त हो गई तो बस हो गया, आप वीर हो, नहीं मिल पाई तो आप अंधेरे कमरे में हो, ऐसा कुछ नहीं है। जब आपका इंटेलेक्ट इस लेवल पे चला जाएगा कि आप सुख और दुख को समान दृष्टिकोण से देखोगे, बहुत ही खुश, चिंतन मुक्त होके, सुख आया तो भी ठीक है, नहीं तो भी ठीक है, तो वास्तव में आप लिबरेशन की तरफ जाओगे, आप मुक्ति की तरफ बढ़ रहे हो। ये एक बहुत ही बहुत ही हार्ड बात मैंने कह रहा हूँ, ये इतना आसान नहीं है, मुझे नहीं मिला है हमें, बट हम कोशिश कर सकते हैं, हम सब मिल के कोशिश कर सकते हैं एक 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 बनने की, एक ट्राई करेंगे ना कि हाँ ठीक है, है तो है, ठीक है, आराम से है तो है, कोई दिक्कत नहीं है। ये आध्यात्मिक चिंतन है और इस मेडिटेशन से ये सब चीज़ें आ जाती हैं। अगर आप इसी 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 श्लोक को अगर और अच्छे से देखते हो, फिफ्टींथ श्लोक को, तो यहाँ पे कहा गया है चैप्टर टू के वर्स थर्टी एट में, चैप्टर टू के वर्स थर्टी एट में, सुखम दुखम समय कृत्वा लाभा लाभो जया जय, कह रहा है कि जिसको सुख और दुख, लाभ हानि, इसको समाज समान समझता है, समझ लेना कि तुम एक बहुत ही खूबसूरत रास्ते पे हो। लाभ हुआ तो ठीक, हानि हुआ तो ठीक, चिंतित नहीं होते हो, जो हो रहा है ठीक है, हो रहा है, चिंता नहीं करना है इन चीजों के परे होके। चैप्टर टू वर्स थर्टी सेवन में कहा गया है, ठीक ना, कि यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट इस वर्स में है, जो मुझे लगता है कि जो मैंने कोट करके रखा है, बुक मार्क करके रखा है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इस पूरे वर्स में जो मेन कोट मुझे महसूस हुआ, जो मुझे लगा कि हम एक यूथ को जानना जरूरी है ये कोट, उसमें यह है कि तुम्हारा कर्म जो है वो युद्ध करना है। युद्ध करना, युद्ध करो, युद्ध तो करना ही पड़ेगा, चाहे तुम फाइनेंशियली बैटल कर रहे हो, इमोशनली बैटल कर रहे हो, स्पिरिचुअल बैटल कर रहे हो, whatever you are doing, you should fight. Fight तो करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, फाइट के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। बहुत लोगों को देखा हूं फाइनेंशियली स्ट्रगल करते हैं और बोलते हैं कि मैं बहुत स्ट्रगल कर रहा हूं। आप स्ट्रगल नहीं कर रहे हो, इट्स अ फेज. ब्रेकअप में आदमी को देखा हूं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, आप स्ट्रगल नहीं कर रहे हैं, आप एक फेज को जी रहे हैं। युद्ध करना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। युद्ध अगर नहीं कर रहे हो तो समझ लो कि तुम पाप कर रहे हो, इतना समझ लो कि पाप कर रहे हो। तो उन्होंने लास्ट में कहा है उठो और दृढ़ संकल्प के साथ युद्ध, युद्ध करो, कुछ भी हो जाए, वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन आ जाए, मुझे खड़ा होना है और युद्ध करना है, बात खत्म हो गया।
जब तक मैं जिंदा हूं मैं युद्ध करूंगा और उसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, बस बात खत्म है। और युद्ध हर आदमी हर तरीके से कर रहा है, अलग-अलग फील्ड पे युद्ध कर रहा है। जरूरी थोड़े है कि हर किसी को युद्ध करने के लिए बंदूक लेके जाना चाहिए। कोई मानसिक रूप से युद्ध कर रहा है, कोई आध्यात्मिक रूप से युद्ध कर रहा है, कोई शारीरिक रूप से युद्ध कर रहा है, कोई इमोशनल लेवल पे युद्ध कर रहा है। तो हर कोई कहीं ना कहीं बैटल कर रहा है, तो हर कोई स्ट्रगल कर रहा है। जिस दिन आपने बैटल करना बंद कर दिया, खत्म, जिंदगी का मकसद खत्म हो गया अगर ये बैटल नहीं रहा तो। फिर हम बात करते हैं 37 की बात करते हैं। 37 में तो हो गया ये युद्ध करो, ओके। तो अगर फिर उसके बाद अगर ये वाला देखते हो chapter two, chapter two forty two to forty three देखते हो तो क्या कहा गया है इसमें? कहा गया है कि जो है वो यहाँ है, इंपॉर्टेंट समझना बात को, ये लॉजिकली बात को समझना। स्वर्ग नर्क ये सब चीजें बाद में देखेंगे, बट जो अभी का है, अभी जो तुम्हें चाहिए वो चाहिए ट्रुथ नॉलेज। ट्रुथ नॉलेज जो वास्तविक सत्य है इसको ढूंढो, ट्रुथ नॉलेज। हमने सुना हमारे जीवन का वास्तव, वास्तविक मकसद क्या है, हमें इसकी खोज करना है। मुझे नहीं मिला है अभी तक, मैं खोज में लगा हूं, तुम्हें मिल गया? नहीं मिला, चलो मेरे साथ तुम भी खोजो, चलो खोजते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर जब तुम देखते हो 42 में, 42 में ये चीज़ें कहा गया है कि अगर आपका माइंड जो होता है डीपली अटैच्ड, अगर हमारा माइंड डीपली अटैच्ड है किस चीज़ को लेके, भोग को लेके या लग्जरी लाइफ को लेके, तो हम कभी भी गॉड के पाथ पे, मतलब जो एक ट्रुथ वाला पाथ है उसको कभी नहीं महसूस कर पाए। जन्म लेंगे, मर जाएंगे, फिर अगला जन्म लेंगे, फिर अगला जन्म लेंगे, क्या होगा पत-, फर्क नहीं पड़ता है। पर हम एक्चुअली मानव जीवन का उपयोग नहीं कर पाए अगर हम सिर्फ और सिर्फ भोग और लग्जरी में रह गए। आज तो ये, कल तो क्या ये, परसों तो क्या ये, उसके बाद day after day after day after, सिर्फ मटेरियल वर्ल्ड में अगर हम फंस के रह गए तो फिर वही होगा, पैदा लिए मर गए, ठीक है, दस पचास साल के बाद तुम्हारी कोई एग्जिस्टेंस नहीं होगी, मरने के पचास साल के बाद तुम्हारी कोई एग्जिस्टेंस नहीं होगी। तो वी शुड, हम सबको, मुझे नहीं मिला है तो इसलिए, इसलिए मैं ज्ञान नहीं दे रहा हूं, मैं बस बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये मुझे ज्ञान मिलने की कोशिश कर रहा हूं, ज्ञान लेने की कोशिश कर रहा हूं। और मेरा वही चीज फिलॉसफी है कि लेट्स टुगेदर चलते हैं, साथ में चलते हैं। फिर नेचर का तीन नियम बताया गया है ये 45 में, 40, चैप्टर 2 45 में, कि हर नेचर का जो भी नेचुरल बॉडी है उसके तीन गुण होते हैं। हम, मैं नेचुरल बॉडी हूं, हम सभी नेचुरल बॉडी है, हमारे तीन गुण होते हैं। ये तीन गुण क्या है? सत्व, रजस, तमस। हम सब के अंदर ये हैं, तीनों गुण हैं हम सब के अंदर। सत्व, हम कभी-कभी सोचते, कभी-कभी बहुत अच्छा बन जाते हैं, वो हमारा होता है सत्व, जो कि हम बहुत अच्छा बन जाते हैं, मतलब हम गॉड गुडनेस आ जाता है, हमारे अंदर हार्मोनी आ जाता है, हमारे अंदर एकदम से लगता है कि हम ब्रह्म हो गए हैं। हर किसी के लाइफ में कभी ना कभी ये हुआ होगा, कभी-कभी ये हमारे अंदर से बाहर निकलता है। जनरली हम रजस में रहते हैं। रजस का क्या मतलब होता है? आप डिजायर, डिजायर एक्टिविटी, दुनिया में फंसे हुए हैं, ये हमारा रजस होता है। जो हम मैक्सिमम हमारे अंदर जो है वो 60% हमारे अंदर रजस है, ओके, 20% हमारे अंदर जनरली हमारे अंदर सत्व होता है, और फिर जो 20% बचा वो हमारे अंदर तमस होता है। और यही बैलेंस है, इसी को बैलेंस करना है। कभी अगर हमारे अंदर तमस बढ़ गया, जब हमारे अंदर तमस बढ़ने का मतलब होता है कि आप एकदम डार्कनेस में जा रहे हैं, डार्कनेस में आपके, आपके लाइफ में लग रहा है कि सब कुछ बर्बाद हो रहा है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है आपके लाइफ में। At the time of breakup तमस का आप पे प्रभाव बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, आपको लगता है कि आपकी जिंदगी खत्म हो गई है, तो वहां पे आपका तमस जो होता है वो 40% हो जाता है। ओके, तो इसी को बैलेंस करना है, इन तीनों गुणों को बैलेंस करना है, और हमें ट्राई करना है, हमें ट्राई करना है कि इसको बढ़ाने का, इसको कैसे बढ़ाया जाएगा, सत्व गुण को कैसे बढ़ाया जाएगा। इसका एक ही तरीका है, वो है knowledge. With the help of knowledge we can increase our सत्व गुण। और रजस तो रहेगा ही, तमस को हम एकदम इग्नोर करेंगे, तमस को एकदम हटा देंगे अपने जीवन से। मैंने हटा नहीं पाया हूं, कोशिश कर रहा हूं, आप भी कोशिश करो, ऐसे ही हम आगे बढ़ेंगे। ओके, चैप्टर forty two forty seven मैंने क्या कहा था, कर्म करो फल की चिंता मत करो। तो सवाल आता है कि हमें समझना पड़ेगा कि चिंता और चिंतन में क्या अंतर है। इसको ऐसे समझते हैं कि हम किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, और जब हम किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो फिर क्या होता है, हो सकता है उस एग्जाम में मुझे सफलता मिले और नहीं भी मिले। ओके, अगर मुझे सफलता मिल गई, ओके, तो हम बहुत खुश हो जाते हैं, और अगर नहीं मिले तो फिर एकदम हम हो जाते हैं कि भैया बस खत्म हो गया। तो उनसे हमें हटना पड़ेगा। हमारा काम था तैयारी करना, हमने तैयारी किया, सफलता और सफलता उसका जो फल है, ये फल है, इसकी चिंता मुझे नहीं करनी है, ये चिंता किसी प्रभु के हाथ में है और हम उनको सौंप देते हैं, लेकिन चिंतन करना है। सवाल आता है कि छोड़ मत दो, चिंतन करो। चिंता जो होता है वो एंजाइटी होता है। हमने कुछ पढ़, पढ़, हमने कोई इंटरव्यू दिया, हमने कोई चीज़ की तैयारी की, अब हम बैठ के चिंता कर रहे हैं कि क्या होगा या नहीं होगा, क्या होगा नहीं होगा, बैठ के तीन तीन दिन तक चिंता कर रहे हैं। कुछ हुआ, मेरा पैसा लूज हो गया, कहीं से मैं पैसा हार गया, अब बैठ के चिंता कर रहे हैं मेरा पैसा खो गया, अब क्या करेंगे। चिंता नहीं करना है। चिंता is a anxiety, anxiety will lead you in darkness. So we should, we should protect our self, darkness की तरफ नहीं जाएं, और उसके लिए हम चिंतन कर सकते हैं। <coughs> <coughs> चिंतन क्या होता है? चिंतन होता है डीप थिंकिंग। डीप थिंकिंग, अगर असफलता हुई है तो कहीं कमी होगी, इसलिए असफलता हुई है, तो उस असफलता पे हम डीप चिंतन कर सकते हैं। ओके, और चैप्टर 50 क्या है, और, और अब ये बात आती है कि ये तमाम चीजें जो हमें अच्छी अच्छी चीजें करनी है, भैया वो करेंगे कैसे? कहने के लिए तो बड़ी अच्छी अच्छी बातें आपने कह दी, भगवत गीता में बहुत अच्छी अच्छी बातें हो गई हैं, तो ये करेंगे कैसे ये तो बताइए। अरे बाबा हम क्यों बताएंगे जब प्रभु बता खुद ही बता चुके हैं भगवत गीता में, उन्होंने खुद ही बता रखा है भगवत गीता के चैप्टर 2 के वर्स 50 में। चैप्टर 2 के वर्स 50 में उन्होंने बता रखा है। और वो क्या है? योगः कर्मसु कौशलम। चैप्टर 2 वर्स 50, योगः कर्मसु कौशलम। ये तमाम चीजें जो मैं तुम्हें बता रहा हूं, जो तुम्हें लाना है अपने जीवन में, ये प्रैक्टिस से आएगा। योगः कर्मसु कौशलम, प्रैक्टिस एक दिन में नहीं आएगा, पढ़ के नहीं आएगा, किताब भगवत गीता पढ़ के नहीं आएगा। पढ़ने से सिर्फ ज्ञान मिलेगा, और इसको जीवन में अगर उतारना है तो you should do your practice. अपने को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, और प्रैक्टिस एक दिन में नहीं होती, 21 दिन में ये प्रैक्टिस नहीं है, ये वो प्रैक्टिस नहीं है कि 21 दिन में मोटापा कम कर लो, ये वो वाली प्रैक्टिस नहीं है। ये प्रैक्टिस आपको साल साल करने पड़ जाए तब भी हो सकता है कि आप इन तमाम गुणों को उतार पाओगे या नहीं। तो मैं तो प्रैक्टिस करने के लिए तैयार हूं, आप भी प्रैक्टिस करने के लिए तैयार हो तो हो जाओ। योग कर्मसु कौशलम, योग ही आपको कौशल बनाएगी। हर चीज जो आप चाहते हो वो हमें प्रैक्टिस से ही मिलेगी। So practice is important. Okay guys, हम फिर मिलते हैं इस चैप्टर के कुछ और श्लोक को लेके। तो thank you.